प्रूम्स्ट का प्रूम्स अस्सलाम अलईकूम्, कैसे हैं आप लोग स्वाई हुप तो आज माशाळला से मेरे जो बच्चे हैं वो सुभाई सुबह जो है दोनों उठे में अभी मैंने इशाल को सुलाया है उसके बाद रायन उठ गया और उसे जीद डाल दी है कि मेरे साथ आख कि और आप रूम में सोएं तो बस आज मेरे साथ ना ये जो है वो मसला हो गया है और मैं कहरी हूँ जल्दे जल्दी से मैं अपनी जो सहरी हूँ वो कर लूँ क्योंकि बच्चे जो है ना मेरे उन्होंने बस जीद स्टार्ट कर दी है और जो है जैसा कि मैंने पताया था हेल्दी वे में इंशाला ताला सहरी वगरा करेंगे तो मैं ऑली ओईल बिल्कुल थोड़ा ब्राइन आम सा डाल के उसके साथ जो हूँ मैं र बाटर लेके आओंगी तो खेर सहरी बना लो और फिर में आपसे मिलते हूं और यह बच्चा जो है ना यह अब मुझे फजर के बाद अपने साथ ही लीए कि जा रही है यह ला का बंदा जो है ना यह सोया नहीं तो खेर अब यह के स्पारा इंशाला है ताला मैं सुआ में पढ़ों की अब चलते हैं और जाके सोते हैं तो यहां पर सुबा के जो है वो साथ बच्चों के हैं और बच्चे मेरे दोनों सुए में रूम में और मुझे है के नींद आ ही नहीं रही है मेरे साथ यह उड़ता है अब मुझे नींद आएगी तो मेरे बच्चे उड़ जा और अभी बज़ रहे हैं सुबा के साथ और स्टल में आखें बंद करके और सोने की कोशिश कर रहे हूं छे बज़े से लेकिन अभी तक मुझे जो है वो नीद नी आई तो कॉमेंट सेक्शन में बताएं किस किस के साथ ही होता है कि सेरी में उटके पर नीद आती ही नहीं है औ मैं अभी फिल्हाल में ट्राइ कर रहे हूं सोने की इन्शाला तला उटके आपसे होती है मुलागात सुबह इस सुबह माशाला से मेरे जो बच्छे हैं वो सो के यहां पर उट चुके हैं और ये शाल मैडम को जो है वो टीवी चाहिए है और टाइम इस टाइम हूँ है सुबह के साड़े दस तो बस इतने बचे ही जो हूँ में उट जाती है स्टिल मुझे नीद आ रही है लेकिन मेरे बच्छे मुझे इस से जादा नहीं सोने देते हैं Assalamualaikum कैसे हैं आप लोग सब तो यहां पर डे स्टार्ट हो रहा है मेरा क्लीनिंग से कुछ जो है वो अभी मेरी फ्रेंड्स जो है यानि के गैस्ट आ रहे हैं तो खेर इसलिए मैं जल्दे उट गी वरना मेरा प्लान था कि मैं नमाज से पहले नहीं उटूंगी लेकिन क्य बारेक वले तो डिपैंड करता है आपके जो सोफे हैं वो क्या हैं बैसिकलि यह आपने ना अपने कवर्स के साथ जो है अंदर मतलब इसके फसा देने है तो उसे ही होगा कि आपके सोफे के जो कवर्स हैं वो हीलेंगी नहीं और अच्छे हैं यह दो मेरे मेरी वह जल्दी जो है ना यूनों कपड़ा सारा जो है वही गठा हो जाता है इसके यह लगा देंगे ना तो आपका जो सोफा है यह अपनी जगा से हीलेगा नहीं मैं भी इनके जो कवर्स हो यह सारे मतलब इसको सेट करते हूं फिर आपको दिखाती हूं और इसके पर हलकी से जो है वो सल्वटे हैं तो कोशिश करते हैं इसको मैं आईरन भी कर लूँ ताकि यह जो सल्वटे हैं यह निकल जाए तो ज्यादा परफेक्ट लगेगा हलका सा या तो इसको स् किसके सल्वटे निकालती है क्योंकि मुझे बहुत उल्जा नोरी है इसके सल्वटे देखके साथ हमें यहां पर जो कपड़े थे मेरे वो भी लॉंड्रे से जो हैं वाश होके आ गए हैं इनको भी जगा पर लगाते हैं समीड़ते हैं और उसके बाद में आपसे मिलते हूं थोड़ा सा वेट हो गया है लेट में ड्राइड इस चेक देख लाइड बाद में आपसे मिलते हैं और नहीं है तो यहां पर मैंने पीछे जो है वो नाति लगाई मी है क्योंकि मुझे पहले पहले ना मैं गाने लगा के काम किया करती थी लेकिन बहुत टाइम से मैंने गान जो है वो सुनना मतब बहुत कम कर दी है और अब मैं जब भी इस तरह क्लीनिंग बगएरा करती हूं तो मैं घर में नातें बगएरा लगा लेती हूं और उसके बाद यहां पर क्लीनिंग बगएरा हो गई फ्रेंड आई हम बैठे हैं बहुत हम लोगों ने अच्छी मज़े है वो वापिस जा चुकी है और वैदर जो है आज बहुत अच्छा है और बड़ा अच्छा लगा अपने पाकिस्तानी देसी लोगों से मिलके ना बहुत अच्छी है घर मोसम बहुत ही जादा प्यारा है बड़ा ब्राइट से जो है तो खेर अब चलते हैं अंदर और यह व ड्रेस लेके आई हैं और साथ में एक इन्वलप दिया है यह माशाला से बहुत ही प्यारी जो है वो एक क्यूट सी ड्रेस लेके आई है जो के बहुत प्यारी लग रही है और इशाल को आ जाएगी मतलब उसको लग रहा था पताने पूरी आएगी के नहीं लेकिन आ और मुझे तो बेटी का शोग भी बहुत जादा था इंशाला समर में इसको मज़े मज़े की करवाएंगे ड्रेसिंग और अब यहां पर हमारी जो बच्ची है वो सो चुकी है अब यहां पर शाम के जो है वो चार बच्चुके है और मैं थोड़ा सा जो हूँ वो रेस्ट क परने लगी हूँ क्योंकि अभी बस मैंने सपारा पड़ा है और सर्दी लग रही है थोड़ी थोड़ी सी और नींद भी आ रही है तो अभी कोशिश तो है कि सो जाएं थोड़ी देखती हूँ और इसके बाद असर की नमाज पढ़के क्योंकि असर की नमाज होने वाली है तो इसके बाद फिर मैं सोंगे थोड़ा सा टी भी एंजॉई कर लेती हूँ और यहां पर रमजान में जो मेरी बहुत जादा फेवेट चीज़े हैं कुरान पाक के इलावा वो है ये तीन सुरत रह्मान, सुरत यासीन और सुरत मुल्क, सुरत मुल्क जो है ये मैंने पहले पा, बा, measures lived message, और मामा के साथ सारी नमाजें पढ़ता है, राएन बहुत चाओ बचा ये बड़ा नेक होगा क्योंकि इसको खुद से जो है वो शोक है और मैं भी अभी जो हुमो कुरान पाकी पढ़ रही थी तो साथ ही में जो है वो रायन भी जब भी मैं कुरान पाक पढ़ती हूँ और रायन जो है वो मेरे साथ ही अपना नुरानी काइदा जो है वो पढ़ता है और यह मैं पाकिसान से लेके आई थी और इन्शाला ताला इसको कुरान पाक मैं खुद पढ़ाऊंगी यहाँ पर अभी मैं एक जो रैक है यह सेट करने लगी हूँ यह मैं पाकिसान से लेक आई थी और बड़ा ही प्यारा लग रहा है तो घर में और कहीं भी जो है यह फिट नहीं हो रहा थो तो आने कि इसको अपनी ड्रेसिंग टेबल पर जो हो फिट करते हैं तो बैसीकलि इस में स्के लिए बड़े-बड़े से होल्स थह तो मैंने इसके उपर जो है इससे एक कवरेर कर द तोड़ी से यहां पर आपके साथ मैं शेयर करने लगी हूँ ओट मील के बहुत जादा है और आप इसको बने बनाए इस ब्रेफ़स्ट में भी यूज़ कर सकते हैं और से कि अपने बच्छों को लंच बॉक्स में भी डाल के दे सकते हैं तो मेरे पास यह दो फ्लेवर्स में ह जिनका के टेस्ट भी बहुत अच्छा है और ओट मिल के फाइदी भी बहुत जादा बचाने के बजाएना मैं इसको इस पैक मी ही जो हूँ वह डाल के और रखने लगी हूँ दो दो डबबे जो है वो रखने मतलब सही नहीं मुझे उलजहन होती है तो यह एक डबब इसमे अच्छा यह जो है यह क्रीम बाली जो है वह ज्यादा पसंद है और दूसरी जो है यह चाकलेट फज ब्राउनी टाइप सा इसका टेस्ट है और अगर आप जैसे डाइट पे भी हैं आपकुछ एक्स्ट्रा ज्यादा निकारे तो आप यह खा लें तो मतलब इसमें आपको क साथ में यहां पर बच्चों के लिए जो है वो बस नूडल्स बना रही होई शालो राइन के लिए और इसके लावा यह यहां पर चिप्स का डबा यह इतने बड़े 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 मुझे रखना बहुत उलजान होती इसलिए मैं कहती चोटी चोटी बास्केट्स में जो बस चोटी चोटी से जो है बड़े काम होते हैं मैंने को ड़न करते हैं और बस आज को मेरा व्लॉक का यहां तक का ही था आई होप आप आप लोगों को अच्छा लगा होगा अगर मेरे वीडियो आपको अच्छी लिखती है तो इनको ज़रूर लाइक कर दिया करें इसके ब में लगात एक नई व्लॉग में पहुत ऊश्व लॉग में तिल दन ठेक क्यर अलाहाफीज और बाई बाई